नमस्कार, welcome to Accurate yoga. तो दोस्तों आज हम शुरू करने जा रहे हैं पार्ट थ्री, जिसमें हम UGC NET JRF के अंतर्गत 2019 में जो हमारा योग का पेपर हुआ था उसके अंतर्गत हम 21 से लेकर के 30 तक क्वेश्चन को करेंगे। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो हमारी अच्छी लगती है और आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं NET JRF के लिए या फिर सामान्य योग में ज्ञान वृद्धि के लिए, तो आप दिए गए नंबरों पर कॉल कर सकते हैं। यदि आप एंड्रॉयड यूज़र हैं तो आप हमारी Accurate yoga की ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं, लिंक आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और यदि आप एप्पल यूज़र हैं या फिर आप लैपटॉप पर यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले है 21 नंबर प्रश्न, घेरंड संहिता में दंत मूल धोती के लिए किस रस का प्रयोग बताया गया है? तो सबसे पहले दोस्तों हमें पता होना चाहिए दंत मूल धोती है कौन सी। वहां पर चार प्रकार की धोती बताई है, अंतः धोती, दंत धोती, हृदय धोती और मूल शोधन। ये चार धोती बताई गई है। इनके अगर रूप में हम देखें तो दंत धोती जो हमारी दूसरी है दंत धोती, इसके प्रकार बताए गए हैं। इसके कितने प्रकार बताए गए? पांच प्रकार बताए गए हैं, ये याद रखें। और कौन कौन से प्रकार हैं दंत धोती का? एक तो दंत मूल है, दंत मूल है, और दूसरा जिह्वा मूल है, तीसरा कपाल रंध्र और कर्णरंध्र। कर्णरंध्र जो है वो युग्म के रूप में बताई गई है, जिस कारण से आपकी कर्णरंध्र बाईं और दाईं तरीके से दो हो जाती हैं। तो ऊपर की एक, दो, तीन और ये कर्णरंध्र दो हो जाती हैं, तो टोटल कितनी हो जाती है? पांच धोती हो जाती है आपकी। दंतमूल धोती के कितने प्रकार हुए? पांच। ये प्रश्न आता है एग्जाम में, आप इसके लिए रेडी रहेंगे। तो अब अपने से जो प्रश्न पूछा गया है कि कौन सा रस प्रयोग करना चाहिए, तो दंतमूल धोती के लिए कहा गया है कि दंतमूल धोती के लिए आपको खादिर रस, खादिर रस। यहाँ पर अगर किसी ने विद्यार्थी ने अच्छे से पढ़ा नहीं है तो उसे ऐसा लग सकता है कि नीम की दातुन करनी चाहिए, ऐसा हम वर्तमान में यूज करते हैं। परंतु अगर घेरंड संहिता में देखें दंतमूल धोती के लिए तो वहां एग्जैक्टली कहा है कि खादिर रस और शुद्ध मृत्तिका। शुद्ध मृत्तिका का मतलब क्या है? मिट्टी, शुद्ध मृत्तिका। तो कल को आपको जोड़े के रूप में पूछा जाए तो उसके लिए भी आप तैयार रहेंगे। मृत्तिका मीन्स मिट्टी, शुद्ध मिट्टी अथवा खाद्य रस, इन दोनों की सहायता से उंगली के द्वारा दंतमूल धोती करनी चाहिए। तो ये वहां पर कहा गया है किसके लिए? दंतमूल धोती के लिए। तो ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पर दो राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ में हम नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 22, नीचे असर्शन एंड रीजनिंग दो चीजें दी गई है। असर्शन में कहा गया है अमल और लवण रस प्रधान आहार वात शामक होता है, तो क्या ये बात सही है या गलत है? तो ऐसे प्रश्नों के लिए मैंने आपको ट्रिक बताई हुई एक बहुत ही अच्छी सी, उसको आप जरूर ध्यान रखेंगे दोस्तों। अगर वो याद है तो आप इन प्रश्नों को इजीली सॉल्व कर देंगे। जैसे आपको ये बताया था कि सबसे पहले तो आप रस लिखिए, मधुर, अमल, लवण, कटु, तिक्त और कषाय, इस प्रकार से ये रस लिखने हैं आपको। इनमें यदि आप सबसे पहले रस देखोगे तीनों, तो तीनों रस जो है वो किस लिए हैं सर? ये क्या करते हैं, ये आपका कफ इंक्रीज करते हैं, कफ को इंक्रीज करते हैं। बाकी के तीनों की बात की जाए कटु, तिक्त, कसाई, तो ये क्या करेंगे, कफ को बढ़ा कौन से रहे थे, ऊपर वाले, तो ये क्या करेंगे, नीचे के कफ को घटाएंगे। तो तीन रस किसी चीज को बढ़ाते हैं, तीन ही रस किसी चीज को घटाते हैं, ये ध्यान रखेंगे। तो नीचे वाले कफ को घटाएंगे। और बात की जाए इसी में अगर हम शामिल होकर के बात करें एक्स्ट्रा में, तो ये जो तीनों रस हैं एक्स्ट्रा में जो हम बात कर रहे हैं, मधुर, अम्ल, लवण, ये क्या करेंगे सर, वात को अब घटाएंगे, वात को घटा रहे हैं। और बढ़ा कौन से रहे हैं सर, फिर वात की अगर बात करें वृद्धि कौन से करेंगे सर, वृद्धि जो है ये कटु, तिक्त, कसाई की जो हमने बात की है, तो ये क्या करते हैं, ये वृद्धि करते हैं किसकी, वात की इंक्रीज करते हैं, वात को इंक्रीज करते हैं, क्योंकि इनमें आकाश तत्व और वात तत्व जो है प्रधान माना जाता है इन तीनों में, तो इस कारण से वात की वृद्धि करते हैं। ये हो गया। अब आपकी बात आपके पित्त की, तो पित्त की अगर बात करें तो पित्त के लिए आपको ढूंढना होगा यहाँ पर, पित्त के लिए आपको अमल, लवण और कटु, ये तीनों जो हैं आपके क्या करते हैं, पित्त को इंक्रीज करते हैं। कौन कौन से, अमल, लवण और कटु, ये तीनों जो है आपके पित्त को इंक्रीज करते हैं, पित्त को इंक्रीज करते हैं, और बाकी के तीन जो है शांत करेंगे पित्त को। तो अब यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है, अमल और लवण रस प्रधान आहार वात शामक होता है, तो अमल और लवण जो रस है क्या वो वात को शमन, शामक मीन्स उसको शांत करना, क्या शांत कर रहा है क्या? हाँ सर, वात को डाउन कर रहा है, मीन्स वात को गुस्सा आया हुआ था, उबाले खा रहा था, तो इस कारण से उसको शांत कर दिया है वात को। तो मतलब ये लाइन अपनी बिल्कुल ठीक है, ए सर 101% अपना ठीक है। नेक्स्ट अगर बात देखें, अम्ल और लवण रस प्रधान आहार वातज विकारों से पीड़ित व्यक्तियों के लिए अपथ्य है। अम्ल और लवण रस प्रधान आहार वातज विकारों से पीड़ित व्यक्तियों के लिए अपथ्य है। तो अब देखिए दोस्तों, वात को यह शांत कर रहा है, अम्ल और लवण रस जो है वात को शांत कर रहा है, तो शांत कर रहा है तो ऐसे रोगी जिनका वात बढ़ा हुआ है उनको हम वातज आहार देंगे या नहीं देंगे? सर जिनका वात बढ़ा हुआ है, अर्थराइटिस आदि, उन रोगियों को हम वातज आहार नहीं देंगे, जिससे वात बढ़ जाए ऐसा कोई आहार नहीं देना है। वात कम हो ऐसा आहार हमें देना चाहिए। तो अम्ल और लवण रस जो है अपना वात को कम कर रहे हैं, हाँ जी बिल्कुल कर रहे हैं। तो क्या ये रस हम दे सकते हैं वात के रोगियों को? सर बिल्कुल हमें देना चाहिए क्योंकि ये वात को शांत कर रहे हैं। परंतु लाइन में लिखा है आपके रीजन में कि अम्ल और लवण रस प्रधान आहार वातज विकारों से पीड़ित व्यक्तियों के लिए अपथ्य मतलब नहीं देना चाहिए। तो सर ये लाइन जो है गलत है, यहाँ पर पथ्य शब्द होना चाहिए था कि हाँ देना चाहिए क्योंकि ये शांत कर रहे हैं तो देना चाहिए, अपथ्य नहीं हो सकते उस समय। तो आपका क्या हुआ, रीजन भी सर आपका रॉन्ग है, रीजन जो है रॉन्ग है, तो इसीलिए ए आपका सही होगा यहाँ पर, ए Accurate है, परंतु आर जो है रीजन गलत दिया है, रीजन ये नहीं है, है ना, ये व्याख्या पूरी तरह से अच्छे से नहीं कर रहा है, आर जो अपना गलत हो जाएगा, मतलब ऑप्शन नंबर हमारा तीन जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। तो इसी के साथ हम चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर दोस्तों।
प्रश्न संख्या 23, प्रश्नोपनिषद के अनुसार ऋषि सत्यकाम का प्रश्न किस विषय से संबंधित था? प्रश्न उपनिषद जिसमें प्रश्न पूछे गए हैं, छह प्रश्न पूछे गए हैं, जिसमें छह प्रश्न पूछे जाते हैं, छह अलग अलग ऋषिगण छह प्रश्न पूछते हैं। उनमें एक मुख्य ऋषि है जो सभी के प्रश्नों का उत्तर देते हैं। मुख्य ऋषि कौन से हैं? मुख्य ऋषि हैं पिप्पलाद ऋषि, पिप्पलाद ऋषि है मुख्य, ठीक है। उसके बाद में अगर गौण ऋषियों की बात करें, बाकी छह गौण ऋषियों की बात करें तो वो कौन कौन से हैं उनके बारे में देखते हैं। अन्य ऋषि वो प्रश्न पूछने वाले हैं, उनको सीक्वेंस में अरेंज करना है अपने को कि कुछ किसने कैसे कैसे प्रश्न पूछा। तो सबसे पहला प्रश्न किसने पूछा था? कबंधी ने पूछा था। कबंधी ने सबसे पहला प्रश्न पूछा था। क्या पूछा था कि ये संसार जो है, ये प्रजा जो है किस किस तरीके से उत्पन्न होती है, क्यों पैदा होती है। तो उसमें वो उत्तर देते हुए बताते हैं कि प्राण और रई जो है, पिप्पलाद ऋषि कहते हैं प्राण और रई के मिलन से ही कहते हैं ये सृष्टि की उत्पत्ति होती है। पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न था भार्गव का। भार्गव ने प्रश्न पूछा था। दूसरा प्रश्न ऋषि भार्गव ने, उन्होंने पूछा था कि कुल देवता कितने हैं और इनमें से जो प्रजा को धारण करते हैं वो वाले देवता कौन से हैं और इनमें सर्वश्रेष्ठ देवता कौन सा है, इस तरीके से मुझे बताएं भगवान। किससे पूछ रहे हैं? सारे के सारे पिप्पलाद ऋषि से पूछ रहे हैं, ये आप ध्यान रखेंगे। दूसरा प्रश्न हो गया। तीसरे प्रश्न की अगर बात की जाए तो तीसरा प्रश्न किसने पूछा था? यह पूछा था आश्वलायन ने। कहते यह प्राण किससे उत्पन्न होता है? आश्वलायन ने पूछा कि प्राण की उत्पत्ति किससे होती है। तो तीसरा प्रश्न किसने पूछा? आश्वलायन। ये ध्यान रखेंगे, प्राण किससे उत्पन्न होता है, किस तरीके से कार्य करता है, इस तरीके से कैसे कैसे वो अपने भागों को विभक्त करके रखता है, यह प्रश्न पूछा आश्वलायन ने। आश्वलायन ने पूछा। फिर है फोर्थ नंबर का प्रश्न। फोर्थ नंबर में सौर्यायणी। सौर्यायणी ने पूछा था कि ये शरीर जो है जब सो जाता है तो इसमें कौन जागता है और कौन सोता है। सौर्यायणी, सौर्या वर्ड से याद रखेंगे, सौर से सोना ना, सौर्यायणी कहते ये शरीर जब सो जाता है तो इसमें कौन जागता है जिससे शरीर की रक्षा होती है, कहते तब भी शरीर जो है जीवित रहता है। कहता कौन है जो जागता है और कौन सोता है। फिर पांचवा प्रश्न पूछते हैं, किसने पूछा है? सत्यकाम ने। सत्यकाम ने पूछा था कि जो ओम का मृत्यु पर्यंत ध्यान करते हैं, ओम का जो ध्यान करते हैं वो किस लोक में जाते हैं, उनकी गति किस लोक में होती है। यह प्रश्न पूछा था कि कौन से लोक को वो जीत लेते हैं ओम का ध्यान, सत्यकाम। यही हमसे प्रश्न पूछा गया है, सत्यकाम के बारे में ही पूछा गया है यहाँ पर प्रश्न। तो पांचवा प्रश्न जो है सत्यकाम ने पूछा था, क्या पूछा था कि ओम का ध्यान करने से किस लोक की प्राप्ति होती है, किस लोक में जाता है। तो ओम को क्या कहा जाता है? तस्य वाचकः प्रणव है। तो प्रणव मतलब ओम के लिए प्रयोग हुआ है। तो हमारा यहाँ पर प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थ्री जो है हमारा राइट हो जाएगा। परंतु हमें तो थोड़ा सा और भी जानना है सर, तो एक और प्रश्न करते हैं, छठा प्रश्न करते हैं। छठा प्रश्न किसने किया था? सुकेशा ने किया था। सुकेशा, सुकेशा ने क्या किया था? सिक्स्थ प्रश्न किया था। उन्होंने पूछा था कि सोलह कलाओं वाला पुरुष कौन है, ये सोलह कलाओं वाला पुरुष कौन है, ये प्रश्न किसने किया था? सुकेशा ने किया था। सोलह कलाओं से युक्त पुरुष के बारे में जानने की इच्छा सुकेशा ने जताई थी। तो इस प्रकार से आपका प्रश्न का उत्तर आपको मिल चुका है ऑप्शन नंबर थ्री। प्रश्न संख्या ट्वेंटी फोर, नीचे दो कथन दिए गए हैं जो असर्शन एंड रीजनिंग के हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ये प्रश्न जो थोड़ा सा टिपिकल हिंदी है इसकी, क्योंकि एनाटॉमी और साइकोलॉजी के कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जिनकी हिंदी जो है हमें क्लियर नहीं होती, बट इंग्लिश बहुत ईजी से हमें समझ में आ जाती है। तो इस प्रश्न को हम देखेंगे इंग्लिश में। प्रश्न नंबर चौबीस को जब हम इंग्लिश में देखते हैं तो कहा गया है असर्शन में, Photosensitive pigments are found in cones of eye. तो दोस्तों आईज के अंदर दो प्रकार की सेल्स होती है, एक कोन सेल होती है और एक रोड सेल्स। रोड सेल वो होती है जो हमें नाइट में दिखाती है, नाइट के अंदर दिखाती है, रात में दिखाती है। और कोन सेल वो होती है जो हमें डे टाइम में दिखाती है, डे टाइम में दिखाती है। और कोन सेल की दोस्तों एक खासियत और होती है, कोन सेल सी से कोन सेल और सी से ही हम ध्यान रखेंगे कलर। कोन सेल जो होती है हमें कलर भी दिखाती है, डिफरेंट डिफरेंट हमें कलर दिखाती होती है। इसमें तीन प्रकार के पिगमेंट पाए जाते हैं कोन सेल्स में, रेड, ब्लू एंड ग्रीन। ये इस कारण से हमें तीनों कलर हमें दिखते हैं और उनके समायोजन से हम अलग अलग वस्तुओं को अलग अलग कलर में देखते हैं। आपको पता होगा रेड, ब्लू और ग्रीन जो है प्राथमिक कलर कहे जाते हैं, इन्हीं से मिलकर के अनेक रंगों का निर्माण होता है। तो वो कोन सेल में पाए जाते हैं जिससे हमें अलग अलग रंग जो है दिखाई देते हैं डे टाइम में। रोड सेल जो होती है वो हमें नाइट में दिखाती है, तो रोड सेल्स में दिक्कत होने के कारण ही जो है हमें क्या नहीं दिखाई देता सर, रात में दिखाई नहीं देता। अगर रोड सेल की बात करें तो रोड सेल के अंदर जो पिगमेंट होते हैं वो किसकी वजह से बनते हैं, विटामिन ए की वजह से, विटामिन ए की वजह से। अगर विटामिन ए नहीं होगा तो हमें क्या होगा सर, रात को दिखाई नहीं देगा, क्योंकि रोड सेल हमारी अच्छे से काम नहीं करेंगे, रात को दिखाई नहीं देगा। तो उस रोग को हम क्या बोलते हैं, रतौंधी। इसलिए हम क्या कहते हैं, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है, रतौंधी। तो यहाँ पर अब हम प्रश्न पर आते हैं फिर से, photosensitive pigments are found in cone cells of eye. A sir बिल्कुल Accurate है, राइट है। फिर रीजन की बात करते हैं, the sensation of different colours are not produced by various combination of three types of cones and their photo pigments. तो सर ये चीज जो है रॉन्ग है। मैंने अभी बताया कि कोन सेल में रेड, ब्लू और ग्रीन ये तीनों पिगमेंट्स पाए जाते हैं जो डिफरेंट डिफरेंट कलर को आपको दिखाते हैं मिक्स होकर के आपस में। तो यहाँ पर कहा है कि नहीं ऐसा नहीं होता है, तो ये बात बिल्कुल रॉन्ग है, जबकि ऐसा होता है, हमें इन तीनों से मिलकर के अनेक रंग दिखते हैं, अनेक अनेक अलग अलग रंग हम देखते हैं इन तीनों पिगमेंट्स के आधार पर ही। तो ये आर जो है बिल्कुल रॉन्ग यहाँ दिया गया है, अगर यस होता तो ये ठीक होता, यहाँ पर नो कहा गया है तो इसलिए ये गलत है। तो रीजन हमारा गलत है जबकि असर्शन हमारा बिल्कुल Accurate, तो इसलिए हमारा ए वाक्य ठीक होना चाहिए, आर जो है रॉन्ग होना चाहिए। सो अपना ऑप्शन जो है A is true but R is false, ये वाला ऑप्शन जो है हमारा 101% राइट हो जाएगा। तो इसी के साथ हम चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। प्रश्न संख्या 25, उड्डयन बंध के अभ्यास में मुख्यतः कौन सी मांसपेशियां प्रभावित होती है? उड्डयन बंध का अभ्यास करते समय कौन सी मसल्स जो है काम करती हैं? तो सर अगर उड्डयन बंध की बात की जाए तो उड्डयन में पेट जो होता है हमारा स्टमक, वो काम करता है। तो स्टमक की बात करें तो स्टमक में यहाँ पर कौन सी आपसे पेशियां पूछी गई सर, उदरीय पेशियां, उदर को बोलते हैं हम स्टमक। तो पेट की मांसपेशियां होती है वो काम करती है। उड्डयन बंध लगाते हैं तो आपका पेट अंदर की तरफ जाता है और वही जो है अंदर की तरफ कॉन्ट्रैक्ट होकर के रहता है। तो माने आपका उत्तर क्या होगा सर इसका, उदरीय पेशियां, उदरीय पेशियां आपका आंसर हो जाएगा। मतलब पेट की जो पेशियां हैं वो आपकी एक्टिव होती हैं, प्रभावित होती है, इफेक्ट पड़ता है उन पर सबसे ज्यादा। तो इसी के साथ हम चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर, क्वेश्चन नंबर 26, यहाँ पर कहा गया कि नेत्र की संवाहिका परत मीन्स जिसे वेस्कुलर कोट कहा गया है, वह किससे बनी होती है, ये प्रश्न पूछा गया। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ये लेयर होती कितनी है आइज के अंदर। आइज के अंदर कितनी लेयर होती है? तीन लेयर होती है। एक तो आउटर लेयर होती है और उसके बाद में दूसरी होती है मिडल लेयर और थर्ड वन होती है इनर लेयर। इनर लेयर। तो यहाँ पर आउटर लेयर को क्या कहा जाता है? आउटर को फाइब्रस लेयर कहा जाता है, क्योंकि ये फाइब्रस टिश्यू से बनी होती है, फाइब्रस लेयर बोला जाता है आउटर लेयर को। और मिड वाली जो लेयर होती है उसको हम वेस्कुलर लेयर बोलते हैं, वेस्कुलर लेयर बोलते हैं, वेस्कुलर लेयर तो क्योंकि इसमें वेसल्स होती है, ब्लड वेसल्स होती है इसमें। इनर लेयर की बात करें तो इसको नर्वस लेयर बोलते हैं, मीन्स ये न्यूरॉन्स की बनी होती है, नर्वस टिश्यू की बनी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर अब अपने को देखना है कि इसके आंसर क्या क्या होता है। फाइब्रस जो लेयर होती है उसमें क्या क्या आता है। फाइब्रस लेयर में एक तो स्क्लेरा आता है, स्क्लेरा जिसे आप स्वच्छ मंडल बोलते हैं, स्क्लेरा, और साथ में आता है कॉर्निया, कॉर्निया, ये दो चीजें आती है। मिडिल वेस्कुलर लेयर की बात की जाए, मिडिल वेस्कुलर लेयर में आता है आपका मेनली आयरिस, साथ में सिलियरी बॉडी और कोरोइड, ये आते हैं। और इनर नर्वस लेयर की बात करें तो इसमें आता है मेनली रेटिना, रेटिना आता है, और रेटिना के साथ में वहां पर ऑप्टिक नर्व्स जो होती हैं, दृश्य नर्व्स जो होती हैं, ऑप्टिक नर्व, वो आ जाती हैं इसी में, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका प्रश्न का उत्तर आ गया है। आपसे पूछा गया था वेस्कुलर लेयर में क्या क्या है, तो वेस्कुलर लेयर में क्या है, आयरिस, सिलियरी बॉडी और कोरोइड। तो वेस्कुलर लेयर में क्या क्या करोगे आप, कोरोइड जिसमें आप रक्तरंजक बोलते हो जिसको, जिसमें आपकी ब्लड वेसल्स होती है, और साथ में आयरिस हो जाएगा। ये दो पार्ट आपके किसमें है, मिडिल लेयर में है, मीन्स वेस्कुलर लेयर के अंदर आएंगे। तो सी और डी जो है हमारा ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो इसके अलावा आपको ये बाकी पता होना चाहिए कि आउटर लेयर में क्या आएगा, इनर लेयर में क्या आएगा, क्योंकि यहाँ से नेक्स्ट टाइम में प्रश्न बन जाएगा। तो इसलिए आपको रेडी रहना है कि प्रश्न कहाँ कहाँ से क्या क्या बन सकता है। तो इसी के साथ में हम आगे चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। प्रश्न संख्या 27, ना सतो विद्यते भावो ना भावो विद्यते सतः। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए यह श्लोक कहाँ से है, श्रीमद् भगवत गीता से है। दूसरे अध्याय का सोलहवां श्लोक यह है। यहाँ पर पूछा गया कि गीता के अनुसार यह श्लोक किसके अमृतत्व के बारे में बताता है। तो यहाँ पर आपको यह जानना जरूरी है दोस्तों, दूसरे अध्याय का सोलहवां श्लोक देखते हैं जब आप, तो वहां पर आत्म विषय पर चर्चा की जा रही है। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को आत्मा के बारे में बता रही हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि यह श्लोक भी आत्मा के बारे में होगा कि जिस चीज का कभी अभाव होता है वह कभी भाव में नहीं आ सकती, और जिसका हमेशा भाव होता है उसका कभी अभाव नहीं हो सकता। मीन्स जो चीज हमेशा होती है वह कभी नाश नहीं हो सकती, और जो हमेशा नाश होती है वो हमेशा रह नहीं सकती। इस श्लोक का ऐसा अर्थ है। तो यह किसके बारे में चर्चा की गई है, आत्मा के बारे में ऐसी बात कही जा रही है। तो यहाँ से आपका ऑप्शन जो है ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट हो जाएगा। आत्मा के अमरत्व के बारे में ये श्लोक आता है भगवत गीता में दूसरे अध्याय का सोलहवां श्लोक। 28 नंबर प्रश्न है, यहाँ पर आपको पूछा गया कि कौन सा योगाभ्यास अवसाद में सकारात्मक प्रभाव नहीं डालते हैं, तो यहाँ ध्यान देना, नहीं डालते। अवसाद को क्या बोलते हैं हम? डिप्रेशन। डिप्रेशन बोलते हैं अवसाद को, ठीक है। डिप्रेशन में क्या होगा आपके साथ, होता क्या क्या है, आपकी हार्ट बीट के साथ क्या होगा सर, डाउन हो जाती है। बीपी कैसा होता है आपका, डाउन हो जाता है। तो अब अगर और ऐसे अभ्यास करोगे जिससे आपका बीपी और हार्ट बीट डाउन हो जाए तो वो सर और डिप्रेशन में लेकर के चले जाएंगे आपको। आपको ऐसे अभ्यास करने जिससे आपकी हार्ट बीट इंक्रीज हो जाए, बीपी आपका इंक्रीज हो जाए, ऐसे अभ्यास आपको करने हैं। किस टाइम में? डिप्रेशन में। तो यहाँ पर डिप्रेशन में शव आसन और भ्रामरी प्राणायाम ऐसे अभ्यास है जिनसे आपकी हृदय गति स्लो होती है। भ्रामरी से भी आपकी हार्ट रेट स्लो होती है, मीन्स आप शांत होते हैं। तो ये शांति देने वाले अभ्यास है। ऑलरेडी व्यक्ति अवसाद में, डिप्रेशन में ज्यादा शांत रहता है, चुपचाप रहता है, गुमसुम रहता है, तो ऐसे अभ्यास उसको नहीं करने हैं। कौन कौन से नहीं करने हैं ध्यान देंगे प्यारे बच्चों, यहाँ पर नहीं की फॉर्म में प्रश्न पूछा गया आपसे, नहीं में, ठीक है। तो शव आसन और भ्रामरी प्राणायाम आपको नहीं करने हैं, ये सकारात्मक प्रभाव नहीं डालते अवसाद में। अवसाद में, डिप्रेशन में अगर करना चाहिए तो क्या करना चाहिए? भस्त्रिका और कपालभाति यह करना चाहिए। अगर आपसे कल को प्रश्न आए कि क्या करना चाहिए, सकारात्मक प्रभाव कौन से डालते हैं, यस में पूछा जाए तो आप भस्त्रिका और कपालभाति को चुनेंगे, परंतु हमसे यहाँ पर नहीं की फॉर्म में प्रश्न पूछा गया है तो इसीलिए हमारा उत्तर क्या होगा, बी और डी। बी और डी के रूप में देखें तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक जो है हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। सो इस प्रश्न का आंसर क्या हुआ, एक। तो अब आपको दोस्तों एग्जाम में ये ध्यान रखना है, आपको बहुत से प्रश्न अच्छे से आते होते हैं, बट जैसे ही एग्जाम देकर के बाहर आते तो आपको पता लगता है कि आपने किस प्रश्न का उत्तर गलत दे दिया, क्योंकि वहां पर हाँ और नहीं के रूप में आपसे पजल करता है एग्जामिनर। आपको एग्जामिनर के द्वारा जो पजल दी जा रही है आपको, उस पजल को भी आपको एग्जाम में सोल्व करना रहता है। तो इसलिए हाँ में पूछा गया है या नहीं में पूछा गया है वो आपको जरूर देखना है। एक नजर में देखने से ही बच्चा क्या करता है, अवसाद देखा वर्ड और अवसाद में क्या क्या फायदेमंद है, भस्त्रिका कपालभाति ए सी करके आ जाएगा, तो वो गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर ये ध्यान रखने कि नहीं के फॉर्म में आपसे प्रश्न पूछा है तो नहीं में क्या है, बी और डी आपका राइट आंसर हो जाएगा इसका। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ हम चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 29। यहाँ पर पूछा गया है Patanjali योग सूत्र अनुसार सूक्ष्म व्यवधान युक्त एवं दूर देश में स्थित वस्तुओं की ज्ञान प्राप्ति का उपाय क्या है। यह प्रश्न योग सूत्र से आया है। योग सूत्र में अगर देखें तीसरे अध्याय में 25 नंबर सूत्र, वहां पर कहा गया है प्रवृत्ति आलोक अन्य स्यात् सूक्ष्म व्यवहित विप्रकृष्ट ज्ञानम, यह वर्ड आता है। तो यहां पर अगर देखें तो ये चीज है प्रवृत्ति आलोक के विषय में कहा गया कि प्रवृत्ति आलोक होने से, मतलब ज्योतिषमती प्रवृत्ति से क्या होता है कि सूक्ष्म से सूक्ष्म और बाधा जो होती है, जैसे दीवार की दूसरी साइड हमें दिखाई नहीं देता है, परंतु जब प्रवृत्ति आलोक अथवा ज्योतिषमती प्रवृत्ति का आगमन होता है तब जो है व्यवधान युक्त वस्तुएं और दूर से दूर वस्तुएं भी दिखाई देने लगती है स्पष्ट। तो कहा गया है कि सूक्ष्म व्यवधान युक्त और दूर देश में स्थित वस्तुओं का ज्ञान कैसे होगा, वो होगा प्रवृत्ति आलोकन्यस्यात् सूक्ष्म व्यवहित विप्रकृष्ट ज्ञानम। तो ज्योतिषमती प्रवृत्ति जो है इससे क्या होता है सर, हमें सूक्ष्म से सूक्ष्म वस्तुओं का भी ज्ञान होने लगता है। तो तीसरे अध्याय का पच्चीसवां यह सूत्र है, वहां से हमारा answer option number two right हो जाएगा। इसी के साथ चलते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न पर। नेक्स्ट है थर्टी नंबर प्रश्न, इस पार्ट का अंतिम प्रश्न है, कौन से क्लेश हैं निम्नलिखित में से कौन से क्लेश है? क्लेश कहां पर चर्चा आती है? महर्षि Patanjali के अनुसार पांच क्लेश बताए गए हैं, आप सभी को पता है। किस अध्याय में आते हैं? दूसरे अध्याय के अंतर्गत उनका वर्णन हमें मिलता है दूसरे अध्याय में, जिसका नाम क्या है? साधन पाद। साधन पाद, वहां पर आपको कहा गया है अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेष, अभिनिवेश, पंचक्लेशा। कितने हैं? पांच क्लेश हैं ये, पंचक्लेशा, पांच क्लेश बताए गए इनको, ठीक है। तो यहां पर अब आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि पांच क्लेश किसको कहा गया? अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेष, अभिनिवेश को। तो अविद्या, अस्मिता, एक तो अस्मिता बी हो गया, अविद्या, अस्मिता, राग, राग भी आ गया है, इनको क्या कहा गया? क्लेश कहा गया। शेष स्मिता और दुख, इनको क्लेश नहीं कहा गया है। तो अब अपना ऑप्शन क्या हो जाएगा? क्लेश कौन कौन से हुए? बी एंड डी। तो जहां पर बी और डी है वो राइट आंसर अपना हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक जो है हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के अनुसार। तो इसी के साथ दोस्तों हमारा आज पार्ट थ्री जो है, जिसमें हमने 21 से लेकर के 30 तक क्वेश्चंस को किया है, कंप्लीट होता है। यदि आप भी UGC NET JRF की तैयारी करना चाहते हैं तो हमसे जुड़ सकते हैं, ऊपर दिए गए नंबरों पर आप कॉल कर सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।